सो हेलो एवरीवन, नमस्ते, आप लोगों का दोबारा स्वागत है हमारे इस नई वीडियो में। और लास्ट टाइम हमने कंप्लीट किया था फंक्शन ओवरलोडिंग एंड अब हम स्टार्ट करने वाले हैं क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स। ओके, तो ये एक वीडियो है इंट्रोडक्टरी कि क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट असलियत में होते क्या हैं और क्या इसका मीनिंग है, ठीक है। सो अभी हम ब्रीफली डिस्कस करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में we would be declaring some classes. So classes होते क्या हैं? A class is an user defined data type. It is a way to bind the data describing an entity and its associated functions together. So जैसे अगर आपको सी आती होगी तो आपको पता होगा स्ट्रक्चर्स क्या होते हैं। स्ट्रक्चर्स की तरह ही क्लासेस भी एक यूज़र डिफाइंड डाटा टाइप है। ये वो डाटा टाइप जो यूज़र खुद डिफाइन करता है। And it is a way to bind the data describing an entity. So ये एक तरीका है जिससे हम एक एंटिटी को डिस्क्राइब कर सकते हैं और उसके रिलेटेड जितने डाटा हैं या फिर जो भी उसके बारे में इंफॉर्मेशन है वो उसके अंदर रख सकते हैं, और एसोसिएटेड फंक्शन या फिर जो भी उस डाटा पे ऑपरेशंस होंगे और जो डाटा होगा उसको एक ग्रुप के अंदर, एक एंटिटी के अंदर बाइंड कर सकते हैं। So that are known as classes. Okay, next आता है why do we need classes. हमें क्लासेस चाहिए क्यों? Classes are needed to represent real world entities that are not only have data, their properties, uh, their characteristics, but also have associated operation, also called as their behavior. So दो जो क्लासेस हैं वो हमारी हेल्प करती है रियल टाइम ऑब्जेक्ट्स, जो रियल वर्ल्ड ऑब्जेक्ट होते हैं उनको डिस्क्राइब करने में, ठीक है। ये हमें दो चीज़ों से डिस्क्राइब करती है, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स से और उनके बिहेवियर से। कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होंगे? जो उनके डाटा है। जैसे अगर हम बात करें बटरफ्लाइज की, ठीक है, बटरफ्लाइज का कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? दे हैव टू विंग्स, ठीक है, they have colours on their wings, ठीक है, they have a life life cycle होती है उनकी, ठीक है। ये हो गए इनके कैरेक्टरिस्टिक्स। बट उनका बिहेवियर क्या हो गया कि वो नेक्टर नेक्टर पे जीती हैं वो, या नेक्टर सक करती हैं फ्लावर से, वो they can fly and they can lay eggs. एक तरीके से आप कह सकते हैं जो भी किसी भी ऑब्जेक्ट के वर्ब्स होते हैं, एक्शंस होते हैं, वो होते हैं उनके बिहेवियर या उनके फंक्शंस। और जो उनके बारे में एडजेक्टिव्स होते हैं जैसे कलर, एंड जो मैंने बटरफ्लाई का एग्जांपल दिया, तो वो सब आते हैं उनके प्रॉपर्टीज़ में या फिर उनके कैरेक्टरिस्टिक्स में कि वो चीज़ है क्या और दिखती क्या है, कि वो इंसेक्ट है, ये है, वो है, ठीक है। सो इस बारे में आपको शायद से याद होगा कि हमने जब पहली जो वीडियो देखी थी जिसमें हमने पढ़ा था कि, कि आपको याद ही होगा जब हमने डिस्कस किया था पैराडाइम्स ऑफ programming, तो हमने एक डायग्राम बनाया था जिसमें ऑब्जेक्ट्स के अंदर प्रॉपर्टीज़ और बिहेवियर थे, तो शायद सब आपको समझ आ गया होगा वो प्रॉपर्टीज़ बिहेवियर होते क्या हैं, ठीक है। सो यही था इस वीडियो के बारे में। नेक्स्ट टाइम हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में कि क्लासेस को हम डिक्लेयर कैसे करते हैं एंड मैं एक दो एग्जांपल आपको एक्सप्लेन करूँगा। So see you in the next video, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।